Welcome to the class. आज हम फिर से कुछ मॉडल Auxiliary की बात करेंगे। हमारे लेसन का टाइटल देखिए, अब हमने मॉडल Auxiliary लिखना शुरू किया है। ये आपकी जानकारी के लिए सिर्फ रखा है कि जब भी हम मॉडल की बात करते हैं तो ये Verbs नहीं होते हैं, ये Auxiliary होते हैं। जितनी जगहों पर, जितनी सेंटेंसेस में आप इन एलिमेंट्स को देखेंगे, उन सारे एलिमेंट्स के बाद मेन वर्ब आ सकता है। अगर किसी एलिमेंट के बाद, किसी ग्रामेटिकल कैटेगरी के बाद मेन वर्ब सेंटेंस में आ सकता है तो वो कैटेगरी खुद में Auxiliary कहलाती है। Auxiliary का ये डेफिनेशन है। Auxiliary के दो फंक्शंस भी होते हैं, मैं उन फंक्शंस के बारे में आपको बताऊं। Auxiliary का पहला फंक्शन ये होता है कि वो टेंस को दिखाता है। जैसे कुछ Auxiliary हमारे लैंग्वेज में, इंग्लिश में हैं, जो टेंस को दिखाते हैं। जैसे आपको हमने कई बार बताया है, is, are, am, was, were, ये वाले जो Auxiliary हैं ये टेंस वाले Auxiliary हैं। जब भी आप ये सारे Auxiliary सेंटेंस में यूज करते हैं तो इसका मतलब है कि ये टेंस को इंडिकेट करता है, इसका पर्पस है टेंस दिखाना। जैसे हम कहते हैं Raju is working out, exercise करने को वर्किंग आउट कहते हैं, तो इसमें वर्क आ सकता है बाद में। Raju is going home, go के बाद जब हम इज का यूज करते हैं तो इसके बाद भी ये वर्ब आ सकता है। इसलिए जब भी मेन वर्ब आता है तो हम उसको सामने वाले को Auxiliary कहते हैं। इसी डेफिनेशन के हिसाब से ये जो जितने एलिमेंट्स हैं, जैसे Must है, Should है और कभी-कभी Shall भी होता है, ये जो सारे एलिमेंट्स हैं ये भी Auxiliary हैं।
और जब आप इसके प्रयोग को ध्यान से देखेंगे, ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे, तो आपको लगेगा कि ये Auxiliary तो है क्योंकि इनके बाद मेन वर्ब्स आता है। जैसे हम ये कहते हैं ना कि I Shall गो, या फिर हम कहते हैं I Should गो, और फिर हम ये भी कह सकते हैं I Must गो। आप दूसरा वर्ब भी यूज कर सकते हैं, I Shall leave, I Should prepare, या हम कहते हैं I Must थिंक। कितने भी वर्ब का आप यूज करें तो ये Auxiliary है क्योंकि इसके बाद वर्ब आ सकता है। लेकिन इसके साथ दो बहुत ही स्पेसिफिक अंतर है इसमें। दो तरह के Auxiliary मैं बता रहा हूं, इन दोनों में एक बहुत बड़ा अंतर है। अंतर यह है कि ये टेंस Auxiliary नहीं है, क्योंकि टेंस Auxiliary के साथ वर्ब में और भी चेंज हो सकता है, जैसे हम आईएनजी लगा सकते हैं। लेकिन मॉडल Auxiliary के साथ जब मेन वर्ब आता है तो उसमें आईएनजी नहीं लगाया जा सकता। हम ऐसा नहीं कह सकते हैं I Should गोइंग। तो ये ये आपके सिर्फ समझने के लिए है कि ये जब हम मॉडल Auxiliary की बात करते हैं तो ये टेंस नहीं है। ये बहुत बड़ा अंतर है दोनों में। आपके ध्यान में ये बात आ रही होगी कि Shall और विल तो फ्यूचर टेंस मार्कर्स हैं, इनको हम मॉडल Auxiliary की तरह क्यों देखना चाहते हैं? यह भी आपके लिए जानना जरूरी है कि वाकई में Shall और विल फ्यूचर टेंस के मार्कर्स हैं, लेकिन इनका प्रयोग मॉडल Auxiliary के तौर पर भी होता है। ये मॉडल Auxiliary की तरह ज्यादा दिखते हैं, टेंस की तरह कम दिखते हैं। लेकिन ये एक अलग डिबेट का मैटर है, अलग डिस्कशन का मैटर है। मैं आपको ये समझाऊंगा किसी और दिन कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में टेंस के रूप में भी यूज होते हैं और किस कॉन्टेक्स्ट में ये मॉडल Auxiliary के तौर पर यूज होते हैं। इन सारे इंट्रिकेट डिटेल्स को जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है और इन्हीं न्यूएंसेस को समझकर हम इंग्लिश भाषा पर अपनी पकड़ बढ़ा सकते हैं, इंग्लिश भाषा की अपनी समझ बढ़ा सकते हैं। और एक बार जब हम इन चीजों को समझ लेते हैं तो अंग्रेजी लिखना, बोलना, पढ़ना हमारे लिए आसान हो जाता है। आप जानते हैं कि अंग्रेजी सीखने में हम सभी की रुचि होती है, हमारे लिए ये बहुत जरूरी होता है और हम चाहते हैं कि ये जल्दी से जल्दी सीख जाए। लेकिन जितने ध्यान की जरूरत होती है, ध्यान का मतलब मेडिटेशन से नहीं है, ध्यान का मतलब है paying attention to intricate details and nuances of grammatical structure in understanding the core of the language. एक बार आप वो समझ लेंगे तो ये फिर आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इस एक्सरसाइज के थ्रू मैं आपको यही बताना चाहता हूं। तो अभी मैंने ये सारा डिस्क्रिप्शन बताया, अब हम डिटेल में आपको कुछ मॉडल Auxiliary के फंक्शंस को बताना चाहते हैं। ये देखिए, सबसे पहले Must के बारे में बात करेंगे। Must का मुख्य मतलब, मतलब इसका जो मुख्य इंटरप्रिटेशन निकल के आता है वो नेसेसिटी का इंटरप्रिटेशन निकल के आता है। मतलब यह है कि जहां कहीं भी आप Must का उपयोग होते हुए देखें, वहां पर आप ये सेफली एज्यूम कर सकते हैं कि ये नेसेसिटी की बात की जाती है। ध्यान दीजिए, आप जब कुछ पढ़ रहे हो तो इन चीजों पर, इन शब्दों पर ध्यान दीजिए, इस कंस्ट्रक्शन पर ध्यान दीजिए। जब आप बोलना, जब आप लिख रहे हो तब इस पर ध्यान दीजिए। तीसरा तरीका प्रैक्टिस करने का है कि हम बैठ करके कुछ सेंटेंसेस को लिखें, फिर उन सेंटेंसेस में हम इन चीजों को फिल अप करके देखने की कोशिश करें। ऐसा प्रैक्टिस बार-बार करने से, जब हम सुनते हैं तो उन पर ध्यान देने से, यह हमारे कॉग्निटिव प्रोसेस को इन्फ्लुएंस करता है और हमारी समझ बढ़ाने में मदद करता है। तो ध्यान से सुनिए इस, इस चीज को। अब उदाहरण देखिए, look at, look at how thick that canopy is, the tree must have many branches. मतलब अगर आप हिंदी में इसको ट्रांसलेट करके देखें तो इसका मतलब होता है जैसे जरूर या जरूरी के सेंस में होता है। ये, ये पेड़, इस पेड़ में जरूर बहुत सारे ब्रांचेज होंगे, ये इसका मतलब होता है। और जब भी हमको ऐसा बोलना हो कि डेफिनेटली बहुत सारे ब्रांचेज होंगे, जरूर ब्रांचेज होंगे, पक्का ब्रांचेज होंगे, उस कॉन्टेक्स्ट में हम Must का यूज करते हैं। यही मतलब है इसका नेसेसिटी और Must के बीच के डिस्क्रिप्शंस का। It must be too cold in without the room heater. It must be too cold in there without the room heater. ये देखिए, पक्का बहुत ठंडी होगी, बहुत ठंड होगी। इस तरह से जब हम पक्का, सर्टेनिटी, डेफिनेटली वाला इंटरप्रिटेशन लाते हैं तो वहां पर सेंटेंसेस में Must का यूज होता है। The fan is not working, it must, it must be power failure.
जरूर बिजली कट गई होगी। इस तरह के सेंटेंसेस में भी Must का यूज होता है। तो मतलब यह है कि जैसे आप देखिए कि in each of these cases above the speaker from his or her knowledge and awareness makes deduction that is seen as a necessity in terms of for sure. ये वाला इंटरप्रिटेशन के साथ आपका Must का यूज होगा। Must का एक और इंटरप्रिटेशन होता है, वो है ऑब्लिगेशन का। That is, ये जब हमको कुछ महसूस होता है, जब हम ऑब्लाइज्ड फील करते हैं, तब भी Must का यूज करते हैं। और इसके तीन अलग-अलग पार्ट्स हैं, तो हम आपको कुछ उदाहरण देकर के तीनों पार्ट समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए, एक तरह का Must होता है सेल्फ इम्पोज्ड ऑब्लिगेशन वाला। इसको हम वीक फॉर्म ऑफ ऑब्लिगेशन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सेल्फ इम्पोज्ड होता है। और दूसरी बात भी आपको आसानी से समझ सकते हैं कि जब भी सेल्फ इम्पोज्ड की हम बात करते हैं तो अपने बारे में बात करेंगे, तो मेनली इसके जो सब्जेक्ट होते हैं ये फर्स्ट पर्सन वाले सब्जेक्ट होते हैं, मतलब आई वाले। I must visit him today, I must leave. इसका मतलब है मुझे जाना चाहिए, मेरे, मेरे लिए जाना जरूरी है। I must clean the room, ये रूम को साफ करना जरूरी हो गया है। इस तरह ये आप, आप इस, इस तरह के सेंटेंसेस को सुनिए, आपको लगेगा कि ये सेल्फ इम्पोज्ड ऑब्लिगेशन है, ये हमको कोई करने के लिए नहीं कहता है ऐसा, लेकिन ऐसा महसूस होता है हमारे लिए कि ये जरूरी चीज है। जब हमको कोई जरूरी बात महसूस होती हो उस कॉन्टेक्स्ट में Must का यूज हम करते हैं। नॉन पर्सनल ऑब्लिगेशंस में भी Must का यूज होता है। नॉन पर्सनल ऑब्लिगेशंस किसको कहते हैं? जैसे कभी-कभी वार्निंग्स, स्टैट्यूटरी रूल्स वगैरह लिखते हैं तो उसमें हम Must का यूज करते हैं। देखिए, submissions must follow the guidelines as interpreted by scientific committee. Submissions must follow the guidelines as instructed by the scientific committee. ये रूल्स की तरह लगता है। तो यहां Must का मतलब है कि ये, अ, ये कौन सा Must है, याद है? नॉन पर्सनल ऑब्लिगेशन। ना तो ये सेल्फ इम्पोज्ड है, ये सेल्फ इम्पोज्ड ऑब्लिगेशन नहीं है, इसलिए ये नॉन पर्सनल ऑब्लिगेशन है, इसलिए इसके सब्जेक्ट्स फर्स्ट पर्सन और सेकेंड पर्सन नहीं होंगे। और दूसरा होता है, एक लास्ट होता है सोशल ऑब्लिगेशन। इसमें आप देखेंगे तो ये, ये भी नेसेसिटी के सेंस में आता है, लेकिन ये एक तरह का सामाजिक टाइप का प्रेशर जब हम फील करते हैं उस समय में ये होता है। We are going to Bangalore tomorrow, we must visit Ramesh uncle and his family. जैसे जैसे हमसे कोई कहता है you must write this exam, we must walk on the right side of the road. इस इस तरह की बातों को जब हम कहते हैं और हम ये कैसे व्यवहार करना चाहिए, क्या सामाजिक प्रेशर होता है, इन सारे कॉन्टेक्स्ट में जब किसी सेंटेंस का यूज होता है उसको हम सोशल सोशल ऑब्लिगेशंस के बारे में बात करते हैं, लेकिन वहां पर भी Must का यूज होगा। Must not इसका नेगेटिव इंटरप्रिटेशन, ये, ये नेगेटिव फॉर्म है, तो ये ये भी नेसेसिटी को ही दर्शाता है, लेकिन नेगेटिव फॉर्म में दिखाता है। इससे इससे फोर्सफुल प्रोहिबिशन थोड़ा फील होता है। जैसे देखिए, you must not be distracted while driving, don't get distracted while driving, ये उस तरह का सेंस है, you must not be distracted. तो ये ये बहुत ही फोर्सफुल प्रोहिबिशन के सेंस में जब हम ऑब्लिगेशन का यूज करते हैं तो Must not का यूज करें। You must not use phones while at a fuel station. आपने देखा होगा ये गैस स्टेशन जो पेट्रोल पंप होते हैं वहां पर ये साइन बोर्ड बना होता है कि जब भी आप पेट्रोल फिल कर रहे हैं तो आप अपना सेलफोन बंद कर लीजिए। ये कुछ इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स के सेफ्टी प्रिकॉशंस हैं, इससे दुर्घटना हो सकती है। तो जब हम इस तरह की बात किसी को कहेंगे और वो वो एक तरह का सोशल ऑब्लिगेशन है तो उसमें और प्रोहिबिशन है तो उसमें Must not का यूज किया जाता है। हमने बताया आपको Shall जबकि फ्यूचर टेंस मार्कर के तौर पर इसका यूज होता है, लेकिन ये जो अभी मैं आपको कॉन्टेक्स्ट बताने जा रहा हूं ये ये इस मॉडल Auxiliary का फॉर्म है। ये ये Shall और विल का जो डिस्टिंक्शन है फर्स्ट पर्सन में हम कहाँ यूज करते हैं क्या नहीं करते हैं, उसका डिस्कशन इंपॉर्टेंट तब है जब हम उस टेंस की चर्चा कर रहे होते हैं। तो it's shall is not considered the substitute of will for first person use in the contemporary contemporary English. तो कंटेम्प्ररी इंग्लिश में उसका जो डिस्टिंक्शन है वो ब्लर्ड हो गया है। पुराने इंग्लिश में मतलब उसका सिर्फ इतना है कि कुछ साल पहले तक, जिसको हम पुराने इंग्लिश कहते हैं, मतलब जो भी पीछे हुआ उसको पुराना इंग्लिश कहते हैं, इसमें सालों का कोई मतलब नहीं है। तो ऐसा होता था कि Shall आई के साथ यूज होता था और विल बाकी सारे प्रोनाउंस के साथ यूज होता था, ऐसा डिस्टिंक्शन था। लेकिन मॉडर्न इंग्लिश में, कंटेम्प्रेरी इंग्लिश में ये डिस्टिंक्शन अब नहीं रह गया, मतलब ये इसका विल का सब्सटीट्यूट नहीं है। तो इसमें क्या है ना कि ये एक, जब हम इसका यूज करते हैं मॉडल Auxiliary की तरह, तो ये एक डिटर्मिनेशन को दिखाता है, that is determination of the speakers, और खास करके फर्स्ट पर्सन के साथ जब यूज होता है तो और भी दिखाता है। और it can also have the interpretation of intentions, वही जो स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन और विलिंगनेस की बात है। तो ये सारी चीजें जब आती है तो वहां पर Shall का यूज होता है। देखिए, I shall talk to you about the proposal tomorrow, shall we go. So पहले वाले में I shall talk to you, I shall talk about the proposal tomorrow, यहां पर इंटेंशन का इंटरप्रिटेशन है। Shall we go, ये विलिंगनेस वाला इंटरप्रिटेशन है। We shall have finished the work by noon, ये प्रेडिक्शन वाला इंटरप्रिटेशन है। तो इस तरह के इन ये ये फर्स्ट पर्सन वाला देखिए सिंगुलर और प्लूरल है, तो जैसे आई सिंगुलर है और we plural है, तो उसमें ये ये फोर्सफुल डिटर्मिनेशन और इंटेंशंस के साथ जब हम बोलने की कोशिश करते हैं तो उस कॉन्टेक्स्ट में हम Shall का यूज करते हैं। अभी बताया मैंने आपको कि Shall के साथ स्ट्रेंथ दिखता है, डिटर्मिनेशन दिखता है, इसलिए इसको हम स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन भी कहते हैं। तो ये स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन में इसका इंटरप्रिटेशन होता है। स्ट्रॉन्ग इंटरप्रिटेशन कब होता है? खास करके जब लीगल कॉन्टेक्स्ट हो या स्टैट्यूटरी कॉन्टेक्स्ट हो, उसमें होता है। देखिए देखिए कुछ एक एक एग्जाम्पल देखिए कम से कम। The doctor who do not abide by the guidelines, वो डॉक्टर जो गाइडलाइंस फॉलो नहीं करते हैं, IMA, guidelines of IMA for practicing medicine shall have their license revoked with immediate effect. थोड़ा खतरनाक साउंड करता है, लेकिन यहाँ ये Shall का इंटरप्रिटेशन स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन के सेंस में है कि उनकी लाइसेंस खत्म कर देनी चाहिए जो आईएमए, जो उसके गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करते हैं। The petitioner shall present an affidavit in regard to the issue submitted to the court. ये कोर्ट का ऑर्डर जब होता है तो जब इसमें Shall का यूज होता है तो इसका मतलब होता है ये काफी, इसमें कोई ऑप्शन नहीं, स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन का मतलब होता है इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। तो अब आप तो इस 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 सारे कॉन्टेक्स्ट में Shall का यूज होता है। अब आप Should के बारे में देखिए, तीसरा तीसरा मॉडल Auxiliary हमारा था Should. इसका कोर इंटरप्रिटेशन होता है जब हम रिक्वायरमेंट की बात करते हैं।
तो जब हमको कोई रिक्वायरमेंट वाला इंटरप्रिटेशन दिखता है तो वहां पर हमको शुड का यूज करना चाहिए। और ये सोशली रूटेड कॉन्टेक्स्ट में ज्यादातर मिलेंगे आपको, और ये एडवाइस और सजेशन के फॉर्म में भी आता है। तो you should, you should prepare well for the learners test. Learners test driving licence का टेस्ट होता है। तो यहां पर शुड का यूज क्यों किया गया, ये देखिए, ये, ये रिक्वायरमेंट है, मतलब इस, इसके बिना आपका काम नहीं चलेगा, उस सेंस में शुड का यूज होता है। You should inform me before you leave, मतलब जाने के पहले मुझे बताया, बता दीजिए, बताइए। ये वाला जो इंटरप्रिटेशन है यहां पर शुड का यूज करते हैं। दूसरे Auxiliary का यूज करने से ये सेंटेंस गलत नहीं होगा, लेकिन वो इंटरप्रिटेशन नहीं मिलेगा। इसलिए हमारे लिए ये जरूरी है कि हम इसके खास इंटरप्रिटेशंस को ध्यान दें। इन इंटरप्रिटेशंस पर ध्यान देने से, पढ़ते समय में थोड़ा समझ लेने से हमारे लिखने और बोलने की शैली और क्षमता दोनों बदल जाती है। और जब हम ठीक से बोलते हैं तो हम इंप्रेसिव साउंड करते हैं। इन चीजों पर ध्यान देते हुए इनको सीखना बहुत आसान है। कुछ इसकी एक्सरसाइज प्रैक्टिस कीजिए, कुछ एक्सरसाइजेस को ध्यान से देखिए, तब ये आपके अंदर में आ जाएगा और उससे आपको एक कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, जिससे कि आप और अच्छी तरह से बोल सकते हैं, समझ सकते हैं और लिख भी सकते हैं। इस तरह से अपनी अंग्रेजी को अपनी भाषा के माध्यम से स्ट्रांग बनाइए। I am pretty sure it will help you and you can achieve this goal. Thank you so much. Until next time, we meet with something new.